और चले खबरों की शुरुआत करतें एक बड़ी खबर के साथ ब्रेकिंग निउस से आपको रूबर उकरा दें पहलवानों के आरोपों पर बोले ब्रिज भूशन शरन इस वक्त की बड़ी खबर एहम जानकारी मैं इस्तीफा नहीं दूँगा जवाब दूँगा ये कहा गया है कुष्टी संग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंग की और से सिर्फ कुछ सीज़दी लोगी नाराज हैं ये भी कह रहे हैं वो 22 जनवरी को आयोध्या में WFI की बैठक होगी मैं विदेश नहीं भागा हूँ यहीं पर हूँ मैं कुछ बोलूँगा तो सुनामी आ जाएगी तमाम तरह की बातें ब्रिज भूशन शरन बोल रहे हैं आपको बता दें कि पहलवानों की और से भारतिय कुष्टी संग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन के उपर ब्यद गंभी रारोप लगाए गए हैं योन उत्पिडन समेथ कई और भी और इस पूरे मामले को लेकर पहलवान जंतर मंतर पर धरना दे रहे हैं आज उनके प्रदर्शन का तीसरा दिन है और इस बीच ब्रिज भूशन शरन की और से ये बयान सामनी आया है उन्होंने कहा है कि स्तीफा नहीं दूँगा उन्होंने कहा कि जवाब दूँगा और इस मामले को लेकर आपको बता दें कि आज शाम को उनकी और से प्रेस कॉंटर्थ भी की जानी है जिस तरह से उन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी दी थी करिबन चार बजे का समय सामने आया है जब वो फैस कॉन्फेंस करते हुए नज़राएंगे पहलवानों के आरोपों पर ब्रिज भोशन शरंग का ये ताजा बयान आपको बता रहे हैं और उन्होंने एक बार फिर कहा कि मैं स्थीफा नहीं दे रहा जवाब दूंगा और मेरी किसी से कोई बात नहीं हुई है ये भी बोल रहे हैं वो तो बड़ियो रहम खबर से आपको लगातार रूबरू करा रहे हैं दिल्ली के जंतर मंतर पर इस वक्त दंगल चल रहा है और दंगल पहलवानों की और से प्रदर्शन के रूप में दिखाई दे रहा है